नमस्कार प्रहरीले आवस्चेक ठानो भने पूर्वपरदान मंत्री बावुराम भत्राई र माधावकुमार नेपाल समेत पक्राव पर्ण सक्नेगरी अदालत ले बाटो खोली दिये को छा र सम्योग के भने अदालती फईशलाको अरको दिन आजर सोमबार माधावकुमार नेपाल विदेश भर्मन मा निश्किये काशन बावरम भत्राई ले चानमीन मा पूर्वपर्ण सयोग गर्ने पर्थिवर्दता जन आये काशन उता पक्राव पुर्जी जारी गरिये का विजे कुमार गक्षेदार लाई जोगाउना कांग्रेस उत्रियेला अभ्योग नाचन कहिले पक्राव परलान की होला इस्थिती योष्मा अब चासु गड़े को छा मादकुबा नेपाल मा थी धर पकड कई इस्थिती में पनी एकिकरित समाज बादी पाठी उनको नेत्रत को पाठी सरकार में रहला येस्ता तमायाम परिद्रिश्य को आंकलन र दूत गवतम बुद्ध संग आपराधिक दाग बोके का लाहर क्याल लामा लाई लगेर ये सरकारले टांसी दियेको छा गांसी दियेको छा लाहर क्याल लामा लाई बुद्ध जन्म थलो लुम्मेनी को हर्ता कर्ता नियुक्त गर्णू पर्थम द्रिश्ट महीं प्रभाव ले शरणा अगत पार्न शकुन बावपास माँ खिजन शकुन बुद्धत चैनन है और इमिसात्मक जुन्दबाट उदायर अईले सरकार हाकिरायका परचंड हुन परधानमंत्री वहा परचंड मातहत न्युक्ति थापने लाहर क्या लामा हुन वहारू बुद्ध को देशना एबं आदर्षको आकर्षण ले वन्दा पने भुद्ध का नाम मा जे बईभव छो बजेर जे छो तिसको मुहमा आशक्त रहे को प्रष्ट छो दर्शकुन कुरा के बने लुम्मेनी को चवतरफी विकास का लागी बन्दई 2022 साल मा इस्थापित लुम्मेनी वि को आश्था एबं विश्वास संग जोडियेको छ तेस्तो अंतराष्टिय चिनारी भोके को धलो मा अपरात का खत भोके का पात्र ला लगेर सरकारले नेत्रित्तो मा नियुक्त गरेको छो यो नियुक्ती और वहुं को आश्था माथी को खेलवाड मात्रे वही न लुम्मे चार संग जोडियेर अपरात संग जोडियेर अणि असध्य इस्ता कईफियत ग्रस्त बिगत जान्दा जान्दाई पनी परचंद सरकारले किना उने लाहर क्याल लाई लुम्मेनिको नित्युत्त मान ही उप्त गरेऊ किया प्रहरी बात न डामी एका कानुन बात न दागी जोडिये का अरु कोई पात्र अरु थियरन दर्शक मिन मंत्री परसाद ले संस्कृति प्रेटन था नागरे गुड्डेन मंत्री सुधन किनाति को सिफारिश्मां ही जो आहिते बाद लाहर के लामा लाई लुमिनिविकास को उपादक्षे बनायेको उपादक्षे पद को क करनों बजेट चलाओनों सकने सक्ति चाली पद होति हो उपादक्षे पद तेसले तो यो पद मा धेरैले स्वार्थको आखा गारेका हुँँचन विश्वर्का बाउद मार्गी मा आपनों प्रभाव देखाऊनों कोषको नेत्रित्तो सच्छे मुणू परने हुँँच त अल्त्राइस्टे जगत मा यो नियुक्ति को संदेश के जाला लाहर क्याल जेल बसेर छुटे का थिये बिगत मा उनी विरुदत ठगी आरोप लागेको हो बैंक मा रहेको उन्नों को लकर बाट बोली बरामद भायेको थियो दोरो नागरिता विवाद मा मुशियर उनले मंत अल्त्री पद बाटा हाथ धुनू परेको थियो इस्ता इस्ता बिगत छल जस्तो कि वैदेशिक रोजगारी के करम मा ठगी दन्दा चलायेको आरोप उनी मा थि लागेओ मकाव पठावने वन्दे 2 करोड रूपिया ठगेको आरोप मा उनी 2002 तर चाहित मा पकराव परेका थ गोली भेटियो पची लामा पकराव उत परे तर तुरूंते उनी धरहोटी मा ठुटे स्वत्तंतर तिबबत अभियान नेपाल मा पर्तिबंदीच तर लामा को संगलनतार असं मंदा तेसमा जोडियेक रुभेटियो फाउजदारी मुद्दा न लागेका रव विवादमा नपरेका ब्यक्तियो ओरलाई लुम्मेनी विकास कोषको उपादक्से मा नियुक्ति गरना बाउद समुदायले सरकारलाई पहले नहीं सचेत गराया का थिये ध्यानाकर्षन गराया का थिये तर परचनल सरकार का परेटन मंत्री सुधर किरांती ले त्यो आगरालाई नजर राजनितिमा पाइला बढाये पछी एमाले हुदेई उनी मावादिमा पुगे का हुन लाबर अबसर का लागी उनी निकई आशक्त उच्चुक्र शक्रिया देखींचन आफना कर्तूत का फंदा बाट उन्मुक्तिका लागी उनले राजनितिका आडली ने गरे को आरोप सिंदुपाल चुग का यि लामा तेहां का का आगय्रेस्नता कांचा लामा को संपर्क बाट और का का आगय्रेस्अ मने भात महनबादुर बसनेत dive को नजीक मदै पुर्वागीरियमत्र समित रहे खुमबादुर खाडका संग को सम्मंद का का आरण उनी दिएजार अंठा उ सभावा मां समानुपातिक कोटा बाट समिनान सभा सथस्य बने दुएजार चैतर साल मा जलनाद खलान परधान मती हुदा लामा और्थ राज्य मत्री भाय का थिये तो रहा दोरो नागरिता विवार्न मुशियरा उनी तो पद बाट हाद दुन परेगो थियो दोरो नागरित कारने कांग्रेसर यमाले बाटा लापको पद पाईशा के का लामा दोस्रो समिनान सभा मा मावादी बाटा सभासद बने रही जो आईतवार लुमेनी विगास कोश को उपादक्षे मा लाहर के लामा नियुक्त भाय का चार उनलाई कोश का अद्दक्षे समेत रहे का पुर्वा पर्दान मंत्री मादाकुमार नेकालर भावराम भ nooitट्राई लाई अनुसिन्हान मां तान्न का लागे बाटा खुले को चखा विजेकुमार गच्चेदार सव एत्ध का चार Já drink पुर्वा मंत्री हरुfan माना पक्रावपूर्जी नयं जारी भाय कोश है पक्रा पूर्व सहयोद्या बावराम भट्राई उपर कस्तो रूख अपना उलां। त्यो पनी गहन उईले हेक्कामार अने वाला छा। कांग्रेसले पक्राव पुर्जी जारी गरी एका भीजे कुमार कक्षेतार लाई जो गाउन होजने पो होकी त्यां चाशो छा। माधाकुमार नेपाल माथी धर पकड सम्मके इस्थिती यदी आयो वने पनी समाज बाजी पाटी जो माधाकुमार नेपाल ने त्रित्तो माँ छा त्यो सरकार में रहाला। त्यो परिदिर्शय को पनी आकलन रपुर्वान मान अईले चल रायकोचे यदी माधाकुमार नेपाल बिदे शूरे काशन। त्रसमान एसागी परहर लेचा आयरा पनी पुर्वा परधान मंत्री हरू लाई छून सक्ने अवर्स्ता थिये ना किना की मंत्री परिशत्कार निड़यमा अक्तियार न लागने वनने नियम यवडा त्यां बादा कियो एसागाडी। त्या ही तंगारो लाई कारण देखायार अक्तियार ले एस अगी दुबाई पुर्वा परधान मंत्री हरू लाई उन्मुक्ती दिदे आयको थियो। तरह ही जो आईते बार सर्वच अदालत ने पुर्वा प्रधान मंत्री दुबाई लाई उन्मुक्ती देखायार अब शक्नि वायको थियो। उन्मुक्ती को बिपरीत मां संगठीत अप्राद्र किर्टे का दफा लगायार प्रहिले हाल गर्जय को अनुशन्दान मां मुख्य निर्णाय करता हुर लाई पनी नथा न भने गोशा एक परकाले निर्देशनात्मक आदेश अदालत को कि पुर्वा परधान मंत्री हरू मंत्री परिश्यत को निर्णे भन्ने बाहनामा उन्मुक्ती नडेवु बने रहु उन्योर लाई पनी ताना भने गोशा अदालत्री अक्ति आले दुएजार चात्तर मां 110 जानालाई बिगो कईद र जरिवान तथा पईशर्ठी जानालाई जग्गा जफ़त पर्योजन का अभ्योग्त बनाऊदा पूर्व पर्धान मंत्री अरू माधर कुम्हार नेपलर बाहुराम भर्ट्राई लाई उन्मुक्ती दियोको थेओ अक्ति आले अक्ति आर्ले तुलालाई छाडएको शानालाई माघ्गा समायको बने र बात लागदे आत्यायको थेओ बदमासी का मुख्य निणाय करता अरूलाई उन्मुप्ति दिने तला तला का अरा हुने खटा हुने अरन घटन मा खटीने अरलाई मात्रे फंदामा पार्णे गरेको बंदे आलो चना हुदे आयको थियो तर अबसर्ब चले इस पस्ट बनी शकेको छा कि जग्गा परकरण मा नेपाल सरकार मंथ्री परिश्टको निणय तर्था निणय प्रमाडित गरी कारुनें तहमां पर्तक्षय रूपमा संख़ावन हुने हरू मंत्राल है स्थर मा तेच निणय गर्न किटानी प्रस्था पेस गर्णे व्gender वा प्रस्थामां शंख़ावन माधिल दुकारी माथ प्रहेदलाय कती सगाउंचन त्योपनी अरको चासो माँचा हेर्ण पाकी छ येसे बीज बावराम भट्वाईले छानमिन भायमा तेसमा आपनो पुण स्वयोग रहने पर्तिबतता जनाय काचन बने स्वर्वत्चको आदेश काई अरको दिन आजा मादव कुमार नेपाल विदेश परवन मा निसके काचन जहाज मा उन्नु अगी मादव नेपाल ले अदालत को निड़ाय बारे आफु जानकार रहेको रपर्दान मंत्री पर्चन नसंग पनी स्वीशाय मा फोन मा पुराकानी भायको आफना निकटलाई बतायका थिये दुबै पुर्व परदान मत्री ने आफु दोसी नरावयको दावी चाई एशाधारी गर्दै आएका छन। कि होला अब थब विवरान यो परकरण मा यो रिपोर्ट मा उतारियेको यो थब विवरान हेरू बालवाटार स्थेद लरिता निवास परिशर को सरकारी जग्गा बेक्तिका नाम्मा लईजाने निणायमा श्टलगन ततकालीन प्रधान मत्री मादुकमा नेपाल रबाबराम भट्वाई समेत अनुसंधान को दायरामा तानीने भधायका छन। कर्मचारी तहमा मात्रई अनुसंधान केंद्रेत भई रहका बेला सर्भोच अदालतले जग्गा बेक्तिका नाम्मा लईजाने निणायमा श्टलगन निणाया दिकारी माथिने अभिलम्ब अनुसंधान गरना आइतबार आदेश दियेको हो अनुसंधान का क्रम मा गता असार 26 मा पकराव परिका ततकालीन कर्मचारी योगराज पवडियल का तर्फबाटो सर्भोच मा दायर बंदी प्रत्यक्षिक करण वीट को सुनवाई गरदै नियायाधी सुद्वय अनिल कुमार सेना र कुमार चुडाल को श्रेक्ते जलासले एक कदम अगी बड़े र मंत्री परिशत का पदादिकारी लाई अनुसंधान को दायरामा ल्याउन आदेश दियेको हो निवारण अईन दोयजार सत्तरी अंतर्गत अनुसंधान अगी बड़ा आयक थियो तेई क्रम मा पवडिल समातिय का थिये जगा हिना मिनामा दोई पूरब प्रधानमत्री छो पूरब मंत्री दोई मुख्य सचिब चौध सचिब र कम्तिमा अठार सह सचिब सईद साड़े 200 भंदा बड़ी सगलगन देख्ये पनी ब्यूरोक अनुसंधान हाल कर्मचारी र बिचाउलिया तहमा मात्री सेमेच्छ कोसरी जोडिये पूरब प्रधानमत्री माधव कुमा नेपाल रबाबराम भट्राई माधव नेपाल 1966 र बाबराम भट्राई 2079 माँ प्रधानमत्री बने का थीर बाबराम भट्राई नेत्रेतो को सरकार ले पनी बाल्वाटार को सरकारी जग्गा ब्यक्तिका नाम्मा पूरियाया को थियो माधव नेपाल नेत्रेतो को सरकार मा भावतिकी योजना तथा निर्माण मत्री विजेकुमार गचदार र भोमी सुधार मत्री डंबर्स रेष्ट थिये भने बाबराम भट्राई सरकार मा भोमी सुधार मत्री चंद्र देव जोशी थिये ततकालिन तीन मंत्री विरुद्द अक्तियाले मुद्धा चलाएपनी दुबाईपूर्व प्रधानमत्री लाई उन्मुक्ती दियेको थियो तर उनियरु बिरुद्ध मुद्धा न चलाई एक भंदई दोयाजा चैतर माग उनांतिसमा बरिष्ट अदिबक्ता बालकृष्ण नियोपानेले मुद्धा हाले का थिये तेसको कार्थिक पंद्रमा नुणै आउने तय भाय को थियो तर सर्वत्च दालत को विवाद ले तियो सरे को सरे भायो माधव नेपाल नेत्रतको मंत्री परिष्ट ले चैतर 2006 र वैसाक 2016 माँ प्रधानमत्री निवास बिस्तार गरने नुणै गरेको थियो ते नुणै को आधार मा नकली मुईले सरकारी जगा पाय का थियो मुईनै नभाय का जग्गा मा बार जना नकली मुई खडा गरी तेरा रोपनी जग्गा बेक्तिका नाम्मा सारी एको थियो बावराम भट्राई प्रधानमत्री हुदा भने मंत्री परिशद बैठकले ललता निवास को तीन रोपनी जगा पशुपती टिकिन्छा कुठीको नाम्मा दर्ता गरन शैदांतिक स्विक्रेती दियेको थियो तेई नुणैको आधार मा स्वरकारी जग्गा बेक्तिको नाम्मा गोयको भन्तै ततकालीन सचिब दिनेशरी अधिकारी रो ततकालीन मंत्री चंद्रदेव जोशी अवियुक्त बने का थिये तेती बेला का मुख्य सचिब लिलामणी पवडियले उक्तप्रस्ता मंत्री परिश्यत मा लगेगा थिये मुद्दा चलाई एको बखत उनी चिन का राज़्डु थिये अक्तियारले उनी विरुद्द पनी मुद्दा चला आएको छैना चार पूर्ब मंत्री विरुद्द पक्राव पुर्जी जारी ललता निवास को सरकारी जग्गा बेक्तिको नाम्मा पास गर्ने काम्मा श्रकलग्न भायको भन्ते ततकानीन सचिबरू दिब बस्नियात छबिराज पन्त दिने सरी अधिकारी र नाराइन गोपाल मलेगो विरुद्द पक्राव पुर्जी जारी भायको छब ती मद्दे एक पूर्व साचिब सुधिर सहा पक्राव परिशेके का छण भने अक्तियार दुरुपय गर्ण संधान आयका पूर्व प्रमुखायुक्त समेत रहका दिब बस्नियात फरार छण नकली गुठी र मोई बनायर प्रधानमत्री निवास छेत्र को 134 रुपनी जग्गा बाणियेको लल्दा निवास प्रकरण किनारा मा पुगेको छईन राजनति कर्मी कर्मचारी र भू माफिया को मिले मतमा मुल्यवान सरकारी जग्गा कोसरी ब्यक्तिको नाममा पुक्ष भन्ने यो दरीलो उदारन हो यसमा प्रधानमत्री प्रधान्ने आयदीश्र सवामुखनी वास नहीं हडपी येको छ सर्वोचको उग्ता आदेश पची सरकारी अब कस्तोत कदम चाललान भन्ने निकै चासो को विशाय बने गछ यो प्रकरण लाई सरकारी पुर्वा प्रधानमत्री द्वया मादव र भाबराम लाई चो ख्याओने काम गरलान की पकराव गरेर अनुसंधान को दायरामा ल्यावलान भन्ने हिर न चाहीं के इस समय कुर नहीं परने हुन्छ प्रहरीकु केंद्रिय अनुसंदान ब्यूरो C.I.B. ले ततकालिन पूर्व उपप्रधान एवं भाउतिक योजना मंत्री बिजे कमार गच्च राज्य मंत्री संजे कमार सहा, पूर्व भुमिस्दार मंत्री चंदरदेव जोसी रा डमबर स्फ्रेश्ट विरुद्ध पकराव पूर्जी जारी गरे को छुछ ललितन इवस्टक्ग घीनामीना प्रकरन मा पक्राव पुरजी जारी भैसंगयी तिन पुर्व मंत्री पक्राव पड़लांत भन्ने आमचा सो ब्याप्त छब। प्रहरीले पक्राव पूर्जी जारी गर्णू अगीनै मीडिया मा सुचना चुहाओने गरेखा कारण अवियुक्तहरु पक्राव नपर्ने, भागने संबावना उच्च हुने भःपने, प्रहरीले हाइप्रफाईल माथिको पक्राव पूर्जीलाई, सरकार माथिको को रूप मा समित कती पईले लिये को देखिन छा। गच्छादार ले भाउतिक पुरादार मंत्री हुंदा ललिता निवास को जग्गा नक्खली मोही को सुची मंत्री परिशद मा पेस गरे को आरो छा। ततकाई उपप्रधान मंत्री गच्छादार र सचीव दी ब्रस्नेयात ले मुआबजा देर अधिक रहन गरे को र गुठी कायमे नहुने जग्गा कायम गण मंत्री परिशद मा पेस गरे को आरो छा। तेस बेला मादव नेपाल प्रधान मंत्री थिये नेपाल कै मंत्री परिशद ले सोप्रस्ता पारेत गरे को थियो। संझैकुमार साहा र डंबर श्प्रेष्ट नकली मोहीलाई-67 भर्णा दिने Argentरी माण साहार श्प्रेष्ट को सम्लंग्दता रहैको प्रहरी को दावी छ। गचादर ले जगा कायम गर्ण मंत्री परिशद मां पेश गर्दा संजी कुमार सहार राज्य मंत्री थिये भने चंद्रदेव श्रेष्ट भुमिसुदार मंत्री थिये। सहाद 2019 को जनकपुर बम कान्जमा मुख्य दोसी ठर भय पची उनी हाल कईच सजाय भुगतान गरी रहे काचन। चंद्रदेव जोसी छोटो समयका लागी भुमिसुदार मंत्री भय का जोसी का पालामा सरकारी जगा व्यक्ति का नामा गए को थियो। उनी दुहाजार उनान सत्तरी असार साथ देखी दुहाजार उनान सत्तरी असोस द्वी समय मंत्री रहे का थिये। ततकालीन प्रधान मंत्री मादफकुमार नेपाल को पालामा दुहाजार शोट्री शाल चयत उनान तीस कते 2064 साल वैसाक एक तिस कतेर दुहाजार शर्शाल साल चाउन अट्थाईस कते मंत्री परिशत को नेरणय बाट ललीता निवास को एक सई तेर रोपनी जग्गा मा तेस्तेई ततकालिन प्रधान मंत्री डाक्टर बाबराम भट्राएको पालामा दुहाजार उनान सप्तरी साल असोज अठार गते थप नक्कली मुही खडा गरेर लगिता निवास को सरकारी जगा अपचलन का लागी सईदान्तिक स्विक्रिती दिये को थियो। एस कारण पनी यो प्रकरण को अनुसंदान रो कारवाई प्रक्रिया कसरी अगी बढ़्चा भनने आम चासो ब्याप्ता छो। चर्चा हो मधेश को पछिल्लो राजनतिक स्थितिको बारे मां। थ्रेट को रूप मां देहकाचन वने मधेश मां असरदार इंट्री मारे को शीके राउट नेत्रित्तको जनमत पाठीले पनी जशापालाई आपनो मुख्य चुनवतिको रूप मां। जनमत ले जशापालाई कमजोर ना पारे सम्मा मधेश मां आपनो बलियो उपस्तिती सम्भब नहुने ठाहर नहीं गरे कोछा। उता जशापालाई पनी जनमत लाई कसरी रोकनी हो तेस मां सकस पज़ाय कोछा। मुख्यता मधेश को राज मेती पछिलो समय यही दुई पार्टी को इनहीं दुई ता नेता आरुको पेरी फेरी मां बड़ी केंद्रेद बने कोछा। उपेंद्रा कसे गरी सत्ताय यात्रामा सामेल होना चान्ते उनले तियो चाहना पुरा गरी छाडे उपचुनाम्मा उठेर भेरी। जसे बारा जनमात पार्टी बाहेग कांग्रेश मावादीर यहमारेको मदेश मा ना आशा ना निराशा को इस्तिती होईले बने कोछा गईको चुनाम देखियाता। 2004 को चुनाममा बन्दा चाहिए अपेछा किरित संतस जनक नहीं रायो इठुला पाटियर को इस्तिती किने कि त्यो बेला अली छेत्रिय दलरू मदेश बादी दलरू को अली बड़ा दबदबा को इस्तिती थियो। तर पनी थुला दलर को साख भने खसके का इस्तिती मां छा तेस्तो उद्दार तेहां भाय कोई अवस्ता होई नौ। मदेश का जो पुराना दलर नेता हरू थिये उनियरू को इस्तिती बने पचिला चुनाम मां रहाल को राजनितिक भाट मां निकई दयनी आलत मां खसके कोछो जो मदेश का मशिया भने रा ठानिंथे दलरू तिनेता हरू उइले सिद्वाट हटी राय को इस्तिती थिती तो उसको इस्तितित्यों पहिला और का आई पुगेगों चुना पचित जन्न लोशपा का नाम चले का नेता हरू समेट लगभग सीन आउट भाईशा के का चन मदेशलाई जग बनायरा राष्टी राजनिती मा प्रभाब जमाये का लोशपा का नेता हरू महंत ठाकूर राज का नेता हरू महत्या को चक्ति आपनो हातमा राखे का थिये कांग्रेश आमाले रा मावादी जस्ता ठुल डल होर लाई समयत इ नेता हरू उड़ा टकर दिन अईशत राग थे ठुला दल का राष्टी तो आका नेता हरू महत्यार राऑच्टी ठाका नेता हरू समयत म पर लामो के थी टिक है थीस साटा माधेस अम्याश काया अ भाग जैञवाम शेमहाने वीजानलता को नजर माझने था कारवीरप्त स यंद्या वहल रौदव खा जरती होल। उता शीके राउत अमेरिका को जागेर छाड़ायर स्वतंत्र मदेश को नारा बोगदाई विखंडनकारी नारा मदेश लाई नेपाल बार ठुक्रे उने त्यों खालको राजनितीमा उनी थे विखंडनकारी उनलाई भनिनतियो 2075 फागुन 24 गते तातकालीन परदान मजी केविशाद मा ओली संग एकारभोदे सवामती गडरे शीके राउत ले मुलदार को राजनितिमा पदार पन गरेका हुन तेसपची उनलाई यो मुलदार को राणिती अली फापी रायेको उनी अहिले केंद्रमा असरदार वडार ने भाटकी अने फैनन भाटके अर घौ का ज कहँआए मुलदार को राईता को वेका नियुदार को राचन स्दाविशाद में बुदान मजी के लिए खेन शेतं लेसा, आको साले कर लो राबोट बाट गईरो दक्का भोगे का यादव अंतता सप्ता गर्पन्दन को सारा लिये र फेरी बारा दोई मां उपजुनाब लड़े र जीते पनी रोईले सप्ता मां उने साज़दार छन अब पर्थिनित सभाय मां यादव र शीके राउद को परवेशले मदेश को राजनिती रोचक बनी रायको साखास गरी समसदमा मात्रे वही न सरकार मां पनी दूई विचको टक्राब देखिने गरेको सा इदूई दल को त्याहां एक्खाल को असंगत छिना जब्टी देखि अब देखिको अब दूई अब आपक्स पूरागार्न शकेनन उनियर्षाबाटा शीके राउद फाइदा लिने दावमा उत्रिये र प्रारंबिक लाभ उनले ली पनी सके काछन सफल पनी बाया काछन सिके राउद राउद को पार्टी राजनितिक सिद्धान तवा बाद काई साबले अजय प्रस्ट खुली साकेको छहिना थोरे सामसाथ साहित समसाथ मा पूगदा पनी हतार गरे र सरकार मा गए पछी शिके राउद पनी वी पुराने सक्ति जस्तो सत्ता को लोभी देखियेको बुजाई परेको छो एधी पुराने दलको प्रभिर्ती राउद लाई पनी जन्ता ले बारं बार अनुमोदंत पक्कई गर्णे चाहिनन राउद जन्ता को आखामा कती खारो उत्रिंचन त्योता आउने समयले बतावला तर राउद का लागी अगारीको बाटो भने चुनाउति रहित अवस्यत छाहिना मदेश राजनितिका जानकार और का अन्सार मदेश को मुद्धा संगन न उपेंद्र यादबलाई मतलब चानता नया आयका शिके राउतलाई ने मतलब तो के आधार मा भनियो बने इस्तो आरोग उनियरको स्वार्थ फगत सत्ता मा बार जोडियेको देखिरायको छा मदेश परदेश को सरकार को नेत्रितो जासपाली गरिजायको छा जासपा रा जनमत पनी स्वागी तेसमा छा त्यो सरकार मा जासपा नेत्रितो को सरकार मीले का चान परदेश मा पनी सत्ता मा चान एथा केंद्रे सरकार मा पनी जासपा रा जनमत दुवे पार्टी का मंत्र सब्सक्राइब करने जन्ता का मुद्यामा खासे मतलम नराखने हो बने जसरी महनता ठाकूर राजन्दर महतोरू द्रिश्य बाट गायब होदे गायब काचन उसे गरी उपेनर यादव रशी के राउ थरू पनी गायब होने तो दिन आउना सक्षा दसमें यो मदेशको पछिल लोग घाजनितिक परिद्रिश्य पस्तो छा यसलाई सर्चत यहां मिले यहां माज उतारे रा प्रस्तो दुद गारे हो आजोको लागी ताय समय सक्कियो कुछा मा बिदा मुझे नमस्कार